हाय फ्रेंड्स, मैं parvinderkhari। फ्रेंड्स, आज की ये हमारी गेम प्रियदर्शनी शर्मा जी की वीडियो रिकमेंडेशन है। उन्होंने मुझसे Aeroflot 2017 के गेम के ऊपर वीडियो बनाने के लिए कहा था। खेली गई थी Iranian grand master Alireza Firouzja और जर्मनी के ग्रैंड मास्टर Matthias Bluebaum। तो मैं यहाँ शुरू करता हूँ। यहाँ Alireza Firouzja ने ई फोर के साथ शुरू किया। caro can का डिफेंस यहाँ मैथियास ने दिया सी सिक्स से, डी फोर हुआ, D five, E five advance Caro Kann, then bishop आया एफ फाइव स्क्वायर पर, knight F three, E six, C three, knight E seven, bishop आया ई टू स्क्वायर पर, नाइट जी सिक्स, then हुआ एच फोर, और आगे जाकर इस नाइट को और परेशान करने की माइट भी तैयारी हो सकती है, तो एच फाइव पहले ही यहाँ Black ने कर दिया है। नाइट जी फाइव, नाइट के लिए एक अच्छी आउटपोस्ट है, इतने अग्रेसिव स्क्वायर पर नाइट कम से कम अफोर्ड नहीं किया जा सकता। तो सॉल्यूशन is simple, F six पहले नाइट पर अटैक बना और यहाँ क्वीन बिशप की बैटरी भी आपको नजर आ गई होगी। Well, E takes F six, G takes F six, वापस नाइट पर अटैक बना, नाइट को हटाना ही पड़ा एच थ्री स्क्वायर पर। और अब इस पॉइंट पर फ्रेंड्स मेरे ख्याल से Black यहाँ कोई भी मूव चल सकता था, लेकिन उन्होंने अपने किंग को मूव करना ज़्यादा सही समझा। मैथियास काफ़ी मैं कहूँगा रिस्की हो जाता है यहाँ से। Well, knight F four knight exchange asking है, कर लिए knight takes F four, bishop takes F four, queen I E eight square पर, then हुआ C four, D takes C four, bishop takes C four, then queen I G six square पर, और यहाँ इस जी टू पॉइंट पर इश्यूज ऑलरेडी क्रिएटेड है। नाइट के साथ अभी नहीं है, लेकिन आगे जो मूव चला गया था उसमें इश्यूज आपको समझ में आएंगे। तो मुझे बेस्ट मूव यहाँ White के लिए कैसल करने का लगता है, लेकिन उसके बाद आप कहेंगे कि बिशप एच थ्री स्क्वायर पर आ जाएगा और फिर वही चेकमेटिंग थ्रेट होगी, तो उसका इलाज सिंपल है, क्वीन को ले जाओ एफ थ्री स्क्वायर पर, रुक भी आएगा, अब तो भी कोई इशू नहीं रहने वाला है। तो चलते हैं एक्चुअल गेम पर। यहाँ क्वीन गई बी थ्री स्क्वायर पर। ये Alireza Firouzja का काफ़ी रिस्की मूव मैं मानता हूँ। मुझे नहीं लगता कि किसी भी तरह से इस ई सिक्स स्क्वायर पर बहुत ज़्यादा इश्यूज होने वाले हैं। हाँ, लेकिन नाइट को अनडिफेंडेड ज़रूर यहाँ अलीरेजा ने छोड़ दिया है। तो क्या मैथियास इस नाइट सेक्रीफाइस को एक्सेप्ट कर सकते हैं? What about this bishop takes F one move? अगर यहाँ से ये गेम आगे बढ़ती है तो आप यहाँ इस बी थ्री क्वीन की पोजीशन को देखिए, जो चेक देकर रुक लेने की तैयारी कर चुके हैं ऑलरेडी। तो queen takes B seven check होगा कि ई एट स्क्वायर पर जाएगा और, और उसके बाद ओके कैसल किया जा सकता है। फर्स्ट बिशप को हटाना होगा, फिर यहाँ रुक, उसके बाद नाइट, दोनों को लिया जा सकता है। लेकिन मैं चलूँगा यहाँ एक्चुअल गेम पर। यहाँ इस पॉइंट पर खेला गया बी फाइव बिशप पर अटैक। अलीरेजा ने जो भी अटैक लगाया है उसको अब हटाना ही पड़ेगा, बिशप को आप वापस लेकर जाएं। लेकिन अलीरेजा ने यहाँ सरप्राइजिंगली बिशप न हटाकर सीधा कैसल किया। काफी शॉकिंग मूव है। रुक जी एट।
इतनी देर में मिथायस ने अपनी प्रिपरेशन पूरी कर ली है डायरेक्टली। यहाँ मैं कह सकता हूँ चेकमेटिंग थ्रेट ज़रूर है। तो जी थ्री, ओके, ऐसा लगता है कि प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है। अभी भी यहाँ इस बिशप को हटाना तो है अगर अलीरेजा को, तो ऐसा लगता है कि अलीरेजा थोड़ा फंसते हुए नजर आ रहे हैं। ऊपर से मिथायस ने अपनी क्वीन को रखा जी फोर स्क्वायर पर और यहाँ इस बिशप पर अटैक बना दिया है। रुक गया ई वन स्क्वायर पर। आखिर अलीरेजा किन कैलकुलेशंस के हिसाब से खेल रहे हैं? यहाँ अगर ई सिक्स स्क्वायर की मैं बात करूँ जो पॉन रखा है, यहाँ पर तीन डिफेंसेस ब्लैक के हैं, वहीं तीन अटैक यहाँ वाइट के हैं ई सिक्स पॉन पर, और ऊपर से यहाँ जी थ्री पॉन चूंकि पिन है तो बिशप को भी लिया जा सकता है। तो एक बार मैं यहाँ बिशप को लेने की पॉसिबिलिटी को कंसिडर करूंगा। क्वीन टेक्स एफ फोर, अगर क्वीन टेक्स एफ फोर से ये गेम आगे बढ़ती है तो आप यहाँ रुक को देखें जो अनडिफेंडेड रखा है, शायद वो आपको समझ में आ गया होगा। Bishop takes F six check खेला ही जाएगा फॉकिंग किंग एंड रुक, किंग जब सी सेवन या what ever it is, तो बिशप टेक्स एफ फाइव और यहाँ अभी भी इस रुक पर इश्यूज होंगे ही होंगे। तो पहले रुक को हटाया जाएगा और इतनी देर में वाइट अपने बिशप को वापस ले आएगा गेम के अंदर। खैर चलते हैं यहाँ वापस एक्चुअल गेम पर। यहाँ हुआ था रुक बी फोर और मैथायस भी कम नहीं है, उन्होंने इसी रुक पर ही अटैक बनाया कि हटाओ इसको, पहले ही ऑलरेडी पॉन पर यह बिशप रखा हुआ है, दूसरा बिशप वैसे ही खतरे में है क्वीन के सामने। वेल, काफ़ी मुश्किल सिचुएशन मुझे लगती है। यहाँ खेला गया बिशप टेक्स ई सिक्स, वो भी चेक के साथ। Bishop takes E six, rook takes E six, queen takes E six, queen takes B four. मैं कहूँगा काफ़ी क्राफ्टली मेटेरियल एक्शंस यहाँ पर हुआ है ब्लैक के साथ, और वाइट के साथ भी इश्यूज हैं, उसके पीसेस अभी डेवलप नहीं हुए। नाइट ए सिक्स, क्वीन पर अटैक बना, क्वीन हटी डी टू स्क्वायर पर, देन आया रुक ई एट। यहाँ मिथाइस का इरादा क्या है? मेरा मिथाइस का इरादा है फोर्सफुली मटेरियल एक्सचेंज करो, वाइट की पोजीशन वो क्रैम्प्टी रहने दो, ऐसा होने नहीं वाला क्योंकि नाइट सी थ्री यहाँ ऑलरेडी वाइट ने कर लिया है। वेल नाइट सी सेवन और अगले मूव में ये नाइट बिशप, ओके हो सकता है कुछ इस तरह का गेम हो। Well D five, surprisingly knight takes D five, knight takes D five, queen takes D five और क्वीन एक्शन आस्किंग, लेकिन क्वीन सी टू अगले मूव में टारगेट है ये रुक जो क्वीन को पिन करेगा, तो किंग या क्वीन किसी को मूव करना होगा। मैथायस ने अपने किंग को मूव करना प्रेफरेबल समझा, फिर भी रुक आया डी वन स्क्वायर पर, क्वीन पर अटैक बना। यहाँ इस पॉन का डिफेंस जरूरी है। मेरे ख्याल से मैथायस यही वो की मोमेंट था इस गेम का जहां वो मिस कर गए। काफ़ी अच्छा वो गेम खेल रहे हैं, एक्शंस अब ऑलरेडी हैं ही पे। अगर किसी तरह से वो मेटल एक्शंस कर लेते हैं जैसे कि क्वीन ई फोर, ये एक बेटर मूव होता, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये मूव नहीं खेला गया था। Queen exchange, queen C five, इस तरह से मूव गेम ये आगे बढ़ती।
वेल, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। यहाँ queen A three F three का ब्लंडर आखिरकार मैथायस ने किया। इरादा उनका वही है, एफ फोर बिशप पर अटैक बनाया जाए, लेकिन क्वीन एफ फाइव चेक, और यही चेक को रोकने के लिए मैं क्वीन को ई फोर स्क्वायर पर बोल रहा था रखने के लिए। खैर किंग गया बी सेवन स्क्वायर पर, और अनडिफेंडेड इस बार क्या है बोर्ड में, ये क्वीन, क्या ये क्वीन फंसाई जा सकती है? एग्जैक्टली, और वही काम यहाँ अलीरेजा ने किया। रुक डी सेवन चेक, किंग कहाँ जाएगा? बस इस किंग को जाने के लिए अब डार्क स्क्वायर्स ही चाहिए। वेल, किंग गया ए एट स्क्वायर पर, then rook takes A seven वो भी चेक के साथ, king takes A seven, bishop B eight check, discovered check either. अब यहाँ किंग से इस बिशप को लिया जाए या रुक से, बात वही पढ़नी है। यहाँ प्रेफर किया गया king takes B eight, then हुआ queen takes F three. Aftermath करते हैं, दो रुक्स यहाँ ब्लैक के पास हैं और पांच पॉन के सामने चार पॉन्स यहाँ ब्लैक के पास है। मैं काफ़ी हद तक इक्वल तो नहीं कहूँगा क्योंकि ब्लैक की अपनी प्रॉब्लम्स है। ब्लैक ने अपने रुक को रखा ई सिक्स स्क्वायर पर, उतनी देर में हो गया क्वीन टेक्स एच फाइव, और क्वीन टेक्स एच फाइव होने के बाद एक पॉन और यहाँ नुकसान हो जाता है ब्लैक का। Rook at G goes to E eight, rooks की बैटरी सेफ्टी फर्स्ट। अगर गेम में कुछ भी करना है तो अपने रुक्स को कनेक्टेड रखें against queen. Queen F seven, rook E seven, वापस क्वीन पर अटैक बना, हटाओ उस क्वीन को, क्वीन गई जी सिक्स स्क्वायर पर, then king B seven, king B seven. मुझे ऐसा लगता है कि किंग को सी सेवन, मैं सी सेवन स्क्वायर क्यों बोल रहा हूँ, पहले हुआ यहाँ H five, king B six, G four, और जैसे मैंने कहा कि किंग का सी सेवन स्क्वायर पर जाना लाजमी था यहाँ से, लेकिन यहाँ ये रखा गया C pawn push. C pawn push कुछ सॉल्व नहीं करता क्योंकि एच सिक्स, और फ्रेंड्स एच सिक्स होने के बाद यहाँ अब इस पासर को रोकना उतना आसान नहीं रहने वाला है, मतलब दूसरा पॉन यहाँ क्वीन प्रमोट होने के चांसेस ज़्यादा हैं। लेकिन यहाँ मैथायस भी कम नहीं है, उन्होंने अपने एफ पॉन को आगे पुश किया और ऐसा करने के बाद यहाँ कम से कम क्वीन और आप चाहें तो पॉन को ले ले, ये दूसरे जो पासर पॉन है उसको यहाँ ब्लैक आराम से ले लेगा। लेकिन यहाँ अलीरेजा ने किया G takes F five, queen sacrifice on the board, और गेम का लगभग चालीसवां मूव है, उनतालीसवां। रुक टेक्स जी सिक्स चेक के साथ क्वीन सेक्रीफाइस को एक्सेप्ट किया गया, लेकिन बदले में यहाँ अलीरेजा को क्या मिला, दो connected passers F takes G six के बाद, वो भी सिक्स रैंक में। रुक ई सिक्स किया तो गया, लेकिन अब बहुत देर हो चुकी है क्योंकि जी सेवन और अगले मूव में ये पॉन क्वीन प्रमोट होगा ही होगा। ब्लैक ने एक चांस लिया कि ठीक है रुक जी सिक्स चेक करके देख लेते हैं, और अगर कोई ब्लंडर यहाँ वाइट करे कि एच फाइल में ले जाए किंग को तो एक और चेक देकर फिर हम गेम को जीत सकते हैं, लेकिन ऐसा होना कुछ नहीं वाला है। यहाँ हुआ king F one and that's it. इसके बाद जो उम्मीद थी मैथायस ने इस गेम में रेजिग्नेशन कर दिया, क्योंकि अगले मूव में ब्लैक जो चाहे वो चल सकता है। होना क्या है, होना है इस एच पॉन को आगे पुश करना, आप जी सेवन पॉन को ले लें, अगली बार ये पॉन क्वीन प्रमोट हो चुका होगा। वेल फ्रेंड्स, प्रियदर्शनी शर्मा जी ने बहुत गजब की गेम हम सभी लोगों को बताई। मुझे उम्मीद है आप सभी लोगों को भी ये गेम ज़रूर पसंद आई होगी। तो आप लोग इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस यूट्यूब चैनल Chess Guru को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपके कमेंट्स का मुझे बेहद इंतजार रहेगा।
Thank you for watching and bye for now.